shivshakti ki journey में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैं हूँ वर्षा और आप सभी को मेरा प्रणाम। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और अपनी जर्नी में आगे बढ़ रहे होंगे। आज के वीडियो का टॉपिक है कि twin flame journey क्या है। तो twinflame journey को जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि जो ट्विन फ्लेम की जर्नी है ये शिव शक्ति की जर्नी है। बहुत से लोग इसे राधा कृष्ण की जर्नी कहते हैं, बट जहाँ तक मेरा अनुभव है और मैंने डिवाइन से इस कंफ्यूजन को लेकर क्वेश्चन भी किया था, तब मुझे यही बताया गया कि ये शिव शक्ति की जर्नी है, शिव शक्ति की यात्रा है। तो जिसे भी ये डाउट था कि ट्विन फ्लेम की जर्नी शिव शक्ति की है या राधा कृष्णा की, तो ये जर्नी शिव शक्ति की है, राधा कृष्णा की नहीं। राधा कृष्ण एक ट्विन फ्लेम कपल हैं और वो ट्विन फ्लेम को उनके जर्नी में गाइड करते हैं। तो इसको जानने में भी आप twinflame journey को नहीं समझ पाएंगे। ट्विन फ्लेम की जर्नी सेम वैसा ही है जैसे कि शिव और शक्ति की। आप सभी को पता है कि डीएम जो होते हैं वो शिव की एनर्जी से कनेक्टेड होते हैं और डीएफ जो होती है वो शक्ति की एनर्जी से कनेक्टेड होती है। तो ये केवल शिव शक्ति की एनर्जी से कनेक्ट ही नहीं होते, ये उस एनर्जी के अनुसार ही क्रियाशील होते हैं, यानी उसी एनर्जी के अनुसार वर्क करते हैं। उनका स्वभाव, उनके गुण, उनकी प्रकृति शिव शक्ति की ऊर्जाओं के अनुरूप ही है। और ये जर्नी, ये यात्रा बिल्कुल वैसा ही है जैसे शिव और शक्ति की है। सती से लेकर पार्वती की जो यात्रा है और शक्ति ने अपने इस यात्रा में जितने स्ट्रगल, जितनी पीड़ा और जिन जिन कंडीशन से गो थ्रू हुई है, गुजरी है, सेम वैसा तो नहीं लेकिन उसी तरह के कंडीशन, स्ट्रगल और वैसा ही दुख, पीड़ा सहने पड़ते हैं एक डीएफ को अपने डीएम को पाने के लिए। जैसे शक्ति ने कितने जन्म लिए शिव को पाने के लिए, वैसे ही एक डिवाइन फेमिनाइन भी कई जन्म लेती है, तब जाकर उसकी अवेकनिंग होती है। वो तब साधना करके अपने काउंटर पार्ट को, अपने डीएम को प्राप्त करती है। twinflame journey को, twinflame journey की पूरी करता धरता जो है वो डिवाइन फेमिनाइन ही होती है। अगर divine feminine twin flame journey को अच्छी तरह समझ जाती है तो उसके जर्नी को कंप्लीट होने से कोई नहीं रोक सकता है।
लेकिन आपको इसे समझने के लिए शिव शक्ति की यात्रा को समझना होगा। आदि शक्ति ने शिव को प्राप्त करने के लिए 108 बार जन्म लिए थे। वो अपने हर जन्म में शिव की ओर बढ़ती, परंतु वो शिव को नहीं पा सकी। आदि शक्ति का जो 108वां जन्म था, यानी कि जब वो पार्वती के रूप में जन्मी थी, तब उनकी जागृति हुई, उनको आत्मबोध हुआ कि वो शिव की अर्धांगिनी है, उनकी आत्मा का भाग है, और वो स्वयं को पूरी तरह समर्पित कर दी, स्वयं को सरेंडर कर दिया और अपने उस रूप में वो शिव को पूर्ण रूप में और सदैव के लिए प्राप्त कर पाई। वो अपनी गलती को, अपने भूल को और अपने मानव विकारों को दूर की महादेव के मार्गदर्शन से ही। उससे पहले आदि शक्ति जब भी शिव के समक्ष गई थी, शिव ने अस्वीकार किया था, क्योंकि वो उस योग्य नहीं थी, अपने मानव अशुद्धियों से वो दूर नहीं थी। तो इस जर्नी में अगर डीएम डीएफ से दूर भागते हैं तो इसका मतलब है कि डीएफ कोई मिस्टेक कर रही है, कहीं किसी एनर्जी में स्टक है। तो आपको खुद को समझना होगा कि आप क्या गलती कर रहे हैं। इस जर्नी में स्वयं को पाना होता है। जब डीएफ स्वयं को पूर्ण रूप से प्राप्त कर लेती है, तभी उनके डीएम उनको पूरी तरह एक्सेप्ट करते हैं और डिवाइन उनका परमानेंट रीयूनियन कराते हैं। ये जर्नी बहुत डीप लेवल की है, लेकिन अगर एक बार आप इसे अच्छे से समझ लेते हैं तो आपको आसान लगने लगता है। फिर आप ये भी समझने लगते हैं कि आपको कब कहाँ क्या एक्शन लेना है, कितना इनर वर्क करना है, क्या सही करना है। इस जर्नी में डीएम एक मार्गदर्शक के रूप में होते हैं। वो अपने डीएफ को मार्ग दिखाते हैं जिस पर डीएफ चलकर स्वयं को भी पा सके और अपने डीएम को भी। लेकिन डीएफ समझ नहीं पाती है, वो तभी समझती है जब वो इस twin flame journey को समझती है। ये जर्नी क्या है, कैसी है, इसका आरंभ कैसे होता है और ये पूरा कैसे होता है। मैंने आदि शक्ति की जर्नी का उदाहरण दिया है क्योंकि ये जर्नी है ही शिव और शक्ति की। इस जर्नी में डीएम और डीएफ एक दूसरे को बैलेंस करते हैं। जब एक अपने कर्तव्यों से विमुख होता है तो उसका जो काउंटर पार्ट है उसे ये स्मरण दिलाता है, उसे सही पथ दिखाता है और तब तक प्रतीक्षा करता है उसकी जब तक वह पुनः अपने उसी रूप को, अपने वास्तविक गुणों को प्राप्त नहीं कर लेता। जैसे शिव ने शक्ति की प्रतीक्षा की है, उसी तरह डीएम भी प्रतीक्षा करते हैं अपने डीएफ की। महादेव स्वयं परमात्मा है और उन्हें सब कुछ ज्ञात है, वो सब कुछ जानते हैं, परंतु जो नॉर्मल डीएम होते हैं या डीएफ होती है उनको ऐसे पता नहीं चलता है।
लेकिन उनकी जो हायर सेल्फ है उसको सब पता रहता है। इसी कारण वो एक दूसरे को थ्री डी से ज़्यादा फाइव डी में गाइड करते हैं। अगर आपको shivshakti ki journey के बारे में अच्छे से नहीं पता है तो आप सबसे पहले उनके जर्नी को एनालाइज करिए, जानिए, आप अपनी जर्नी को भी अच्छे से समझ जाएंगे और ये भी कि twin flame journey क्या है और ये कैसी होती है। यहाँ मैं एक बात बता दूं कि ये जर्नी बिल्कुल वैसे ही होती है जैसे शिव शक्ति की होती है, परंतु यहाँ सभी की कंडीशन अलग है, ब्लॉकेज अलग है और सभी को अपनी जर्नी पर अलग-अलग ब्लॉकेज रिलीज करने हैं और अलग-अलग चीज़ों को सीखना होता है। आपको कोई आवश्यकता नहीं है कि आप खूब सारा मेडिटेशन करें या इनर वर्क करें। आप बस अपनी जर्नी को समझिए, अपने इशू को, अपने ब्लॉकेज को जानिए कि आपके जर्नी में क्या हील करना है आपको और उसे ही हील करिए। मैंने केवल शिव शक्ति का उदाहरण इसीलिए दिया ताकि आप इस जर्नी को अच्छे से समझ सकें कि ये जर्नी इसीलिए shivshakti ki journey कही जाती है क्योंकि twinflame journey Shiv Shakti की जर्नी पर ही आधारित है। लेकिन आपको अपने जर्नी को पूरा करने के लिए या अपने डीएम को पाने के लिए वैसा तप नहीं करना है जैसे देवी पार्वती ने किया। आपको अपने जर्नी के अनुकूल अपने जर्नी के ब्लॉकेज, अपने मिस्टेक को समझना है और उस पे ही वर्क करना है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अच्छे से समझ पाए होंगे कि twinflame journey क्या है, कैसी है। मेरा अगला वीडियो जो होगा वो होगा twin flame की जर्नी क्यों मिलती है, कैसे मिलती है। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय। ओम शांति।